श्री गोरखनात मंदिर में युक पुरुष महंद दीविजानात महाराज की पचासमी एवं राष्ट संद महंद अवैदनात महाराज की पांचमी पूर्तिती परायजिस सप्ताइक श्रदाजली समारों के अंतरगत बुद वार को श्री गोरखनात मंदिर परीसर में महांद इसके पहले धाई बजे शिरीमाद भागवत महापुराण एवं अखंड जेवती की शोभाय जातरा मुख्यमंतरी उतरपरदेश वागुरच पीटा दिश्वर महांत योगी अधितनात के साथ कथा व्यास स्वामी रागवाचार्य महाराज दिगंबर अखाड़ा के महांत संत महात्मा यजमान समलित रहेंगे ये जानगारी श्री गोरखनात मंदिर के प्रदान पुजारी योगी कमल नात ने दिये बताया कि सब्ताहिक श्रीमाद भागवत कथा को सम समाजिक राश्टिय समाजिक मुद्दों से जोड़कर कथा व्यास ब्रहमलीन दोनों महाराज के विचारों एमम उनकी इच्छाओं को जन जन तक पहुँचाएंगे धर्म संस्कृति की रच्छा है तू राजदर्म का वो संदेश भी कथा में मुझेगा जो भारत की रिशी परंपरा देती रही है व्यक्ति को परिवार समाज राश्ट के दायत वोध को समझाते हुए श्रीबद भागवत कथा के विविद पात्रों के आदर्श भक्तों के समख्ष परस्तुत करेगा मंदिर के मुख्य पुजारी कमलाद ने बताया कि गोरफपूर एम आसपास से आने वाले वक्त शिरदालों के दरिश्टी से सभी तैयारियां पूर्ट की गई हैं बुजब लाल डिकी पार्क बाबा चौन सिंग मंदिर एलाही बाग सूरी कुंड ओवर ब्रीज राम लिला मैदान अंधियारी बाग होते वे श्री गोरखनात मंदिर मुशी प्रेमचन पार्क टीडियम चौरहा रीर साप का दरमशाला शास्त्री चौक गोलघर धरमशाला होते वे भी श्री गोरखनात मंदिर इंजिनरीन कॉलेज गिरधर गंज चातसंग चौरह विश्वेदले चौरह रेलवे स्टेशन महाराणा परताब तीरह होते वेश्री गोरखनात मंदिर गीतावाटिका धरमपूर तीरह पादरी बाजार पुलीस चौकी खजांची चौरह ब्रहमलीन मांद वियनाजी महाराज का 125 जैनती वर्ष इवन राष्ट संद ब्रहमलीन मांद अवेनाजी महाराज का जन्म शताब्दी वर्ष भी है